ये है पार्ट थ्री जो हम लोगों ने टॉप वन हन्रेड जीके क्विस्चन के स्रीज चालू की है आपके एर फोर्स और नेवी एक्जाम के लिए इसकी इंपॉर्टेंस में बार बार बता नहीं सकता जितनी अपने क्विस्चन्स आपने पढ़ी है जितनी जीके पढ़ी है वह एक तरफ और ये टॉप 101 क्विस्चन्स एक तरफ ये क्विस्चन्स आपको पता होगा मैं टेलीग्राम पर पहले करवा चुका हूँ और इनका डिटेल एक्स्प्राइशन और पीडिए फॉर्माट यहां पर मैं आपको प्रवाइड कर रहा हूँ अभी बहुत लोग ब इस्प्राइशन देता हूँ डेटेल में जो एक्स्टा इंफॉर्मेशन देता हूँ वो भी इंपॉर्टेंट होती है और वो भी आपको नोट करते चलना है और यह पीडिएफ इसका मैं लास्ट हैंने की जब यह सौ पूरे हो जाएंगे तब मैं टेलीग्राम पे इसको अ आगे प्रोसीड करते हैं वीडियो में यह कुश्चन मैंने मैंने पूछा था कि बेटला नैशनल पार्क किस राज्य में नहीं कि इन विच स्टेट इस बेटला नैशनल पार्क सिच्वेटेड मैं कोशिचिस करता हूँ कि हर कुश्चन को इंगलिश में रिपीट करता जहार खंड तो जहार खंड में हैं बेटला नैशनल पार्क मैंने शुरू में यह क्यों बोला था कि सारे आप जितना आपने जीके पढ़ा है वह एक तरफ और जो अभी मैं करूंगा टॉप 100 वेक तरफ उसका रिजन यह है कि इसी कुश्चन से मैं आपको एक्जैंपल दे ठीक है और आए भी हैं पिछले जो प्रिवेस एर के स्वेंट से इस बात को तो अब हम आगे प्रोसीड करते हैं जहां पर एक्स्प्राइशन की जरूद होगी मैं आपको देता चलूंगा अगला कुश्चन है हिंद सुराज पत्र का किसके दौरा चालू की गई यह चालू हमारे Constitution में यह मारे समयदान में बहुत सारी चीज़े हैं Fundamental rights है Fundamental duties है DPSP हैं सब कहीं नहीं से मौस्णी लिए गए गए है यह लिए गए रश्या के Constitution से अब फिर से वही मैं बात बोलूँगा कि सब कुछ नहीं पढ़ना है को कि यह कहां से लिए गए हो कहां से लिए गया स वो US यानि अमेरिका के constitution से लिए गए हैं और एक तीसरा बहुत important बहुत जादे important है वो है DPSP यानि डिरेक्टिफ प्रिंसिपल्स अफ स्टेट पॉलिसी यानि हिंदिम बोलते हैं राजी के नीती निर्देशक सिद्धान थी ये कहां से लिए गए हैं ये Irish constitution यानि Ireland के constitution से अपछी कोनरी था नेए who was the chairman of the drafting committee of the constituent assembly अभी म सहोदा समीथी के बारे मैं अचली इसके बारे मैं बता चुका हूं जो ये विदान सभाव रनी थी總 Krisas के बारे मैं ने पृट टू जो वीडियो था उसमें में इसमें lle में आपको बता चुका हैं कि यही जो constitutional assembly थी जो 1946 से बनी थी इसी ने अपना constitution यानि इंडियन constitution फ्रेम किया था बनाया था और उसमें एक सबसे important committee थी समिती थी जिसका नाम था मौसादा समिती यानि drafting committee तो उसके chairman कौन थे ये आप से पूसता है सारे question कभी न कभी Air Force और Navy में आय हुए है और कभी न कभी यानि कि आपके Air Force में और Navy exam में आएंगे भी आंसर है डॉक्टर भीम राव अंबेटकर उस committee के chairman थे उस committee के सारे members याद करने के जरुत नहीं है सिर्फ chairman भीम राव अंबेटकर जी अगला question है अंडमान निकोबार किस राजी के साथ उसका उसका उच्छे नयाले साजा करता है तो हर state का और हर यूटी यहने union territory का हाई कोट नहीं होता है कुछ हाई कोट सारी कुछ states और कुछ यूटी दूसरे state के साथ अपना हाई कोट शेर करते हैं उसके नयाले साजा करते जैसे खी एपना इंडिया है और यह बन अट मान निकोबार आइलेंट यहां पे लेग शिदी friendly तो अगर साथ यहां पर है यह किसके साहथ करता जांद यह कर ता केरल का ही कोट कोश करता है अब आंडमान उमीन को बाद उससे पोचा का Eg Grund कर क्योंकि यह confusing है इस वैसे और confusing यह question रखता है एक्जाम में अब confusing क्यों है वह आप समझ यह होगे क्यों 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 क्योंकि आपको लगेगा कि कि इसका B इसका C इसका यह उससे अभी के लिए तो संतुष्टी मिल जाएगी लेकिन अगर long term memory में आपको कोई चीज store करनी है तो उसको अच्छे से समाझना पड़ेगा ठीक है अगला question देखते है दक्षिन गंगोतरी किस नदी को कहते है और रिवर इस नोनाइज दक्षिन गंगोतरी दक्षिन गंगोतरी कोई इंगलिश नहीं होता से वैसे लिखेया है कि अब कुछ लोग नगे भढ़क गया होँगे आइसे थोड़ी ना इस गोदावरी थोड़ी ना आंसर इसका का वेरी यह गलत बतारो नहीं सर इसके रिगार् के फॉर की के फॉर कावेरी ठीक है ऐसे याद रख सकते हो दक्षिन की गंगा होगा तो लेकिन अगर दक्षिन गंगोतरी पूचेगा बीच में कुछ जल्दी देखने को मिले गाएने कि अगर टार्गेट पूरा हो जाता तार्गेट पूरा का मतलब है कि मुझे मोटिवेशन मिलता कि हाँ स्टूडेंट्स को अच्छे लग रहे हैं वीडियो और मुझे जल्दी से वीडियो बनाने हैं सिर्फ इसका मोटेव इतना रहता तो अ अभी मैंने ब वझे 19 days लेकर मैं अपसे पूछँँगा भी दो दिन बाद तीन दिन बाद कि अच्छा बताओ अगर आपको सौराज पाटी नहीं बता रहता है वो था नॉन कोपरेशन मुवमेंट और सायो गांदोलन वहीं से एक मुवमेंट एक चीज चालुक की थी गांधी जी ने कि हम लोग जो जैसे अभी होती ना लेजिसलेटिव असमली पार्लेमेंट होता है अपने तो तब भी ब्रिटिश टाइम में भी ऐसा ही था पा अपस ले लिया विजड़ा कर लिया और फिर जी चले गए जब गांधी जी चले गया तो कोई एक लीडर नहीं था जब लीडर नहीं था तो इस कंफ्यूज थे कि आब हम बॉयकॉट को आगे जारी रखें यह फिर नहीं रखें बैनी पार्लेमेंट में हम लोग चुनाओं कर्लेमेंट में जाएंगे उसी तबक को बोलते हैं सुराज पार्टी कॉंग्रेस से अलग हो यह तो इन दोनों ने सुराज पार्टी इस्टाब्रेश की 1923 में अब आप नहीं भूलोगा क्यों तो कि आपको हर चीज सिस्टेमेटिकली याद होगे क्यों जैसे 1919 में पहले नॉन कोपरेशन आया था फिर बाइस में चौरी-चौरा होगा तो हड़े के नॉन कोपरेशन और उसके अगले साल बना से यह पेपर आपके चल रहे हैं तब से हर बार या एक्चुली क्वेशन आता है हर बार कि महत्मा गांदी उल्टा पूछ लेगा राज गाट किसके समाधिस स्थाल को बोलते हैं तो अंसर होगा महत्मा गांदी अच्छा एक और होता है विजय गाट वह इंपॉर्टेंट ह को बोलते हैं हमारे जो सेकेंड प्राइम मिनिस्चर एंडिया के उनके समाधिस स्थाल को बोलते हैं विजय गाट और वह कौन थे लाल भादूर शास्त्री जी अगला कुश्चिन है पहले कॉमन विल्ट खेल कहां पे हुए थे यह हुए थे कनाड़ा में और एक चीज और गेमस चाल हुए थे और कॉमन विल्ट का मतलब क्या होता है जो कंट्री कभी ने कभी बेटिश के सासन में रही हैं उनको कॉमन विल्ट बोलते हैं ठीक है अगला कुश्चिन देखते हैं मौलिक करतव किस अनुछेद में फंडमेंटल ड्यूटी इनार कॉंसिटूशन और विच आर्टिकल तो किस आर्टिकल में दिये हुए हैं तो जो मौलिक करतव ने कि फंडमेंटल ड्यूटी इस है ये आर्टिकल 51A में दिये हुए हैं अब जहां पर भी सब्टाइटल से लग जाना एबी सी इसका मतलब यह होता है कि यह किसी सम्विधानिक संसोधन से जोड 42 अमेंडमेंट और जिसको हम मिनी कॉंसिटूशन भी वोलते हैं तो तभी 11 फंडमेंटल ड्यूटी अब यह चली जब एड़ की गए थी तब 10 थी लेकिन उसके बाद एक और संसोधन किया गया था 86 वाला और उसके तहत एक जोड़ी गया थी एजुकेशन के रिगार्डिं और अब हो गई है 11 फंडमेंटल ड्यूटी ठीक है आगे देखते हैं और अभी पहला ही कुश्चन लोगों ने देखा था कि मॉली करतव किस देश के समिधान से लिए गया है रिशियन कॉंसिटूशन से ठीक है अगला कुश्चन देखते है 45 नमबर कि कौन सी मिटी रिगर के नाम से जानी होती है मैं पिछले वीडियो में कई अच्छे एक्स्प्लेइन कर चुका हूँ इसको आपको और जिन लोगों ने अभी तक पार्ट दो नहीं देखें निए पार्ट वन और पार्ट सेकंड दोनों पार्ट नहीं देखें प्लेलिस्ट मैंने बना दी है जाक अगर एक घंटा में कोई आपको बता रहा है वह चीज में आपको 15 मिंट में बता रहा हूं तो फिर टाइम आपका कितना बच सकता है और वह मैं चाहता हूं कि मेरे स्टूडेंट का टाइम बचे इसवे सिंबल नों अगला कुष्टिन देखे 46 नमर बकसर का युद कब गया था क्योंकि एक तरफ से ब्रिटिश और एक तरफ बहुत सारे रूलर्स थे इस वैसे वह नहीं पूछेगा प्लैसी का यूद कब हुआ था यह वह था 1757 में ठीक है सिराजु दॉला और बिटिश के बीच में ठीक है अगला कुष्टिन देखते 47 नमबर एक दो कुष् से मतलब कि कभी ने कभी आपने यह कुष्टिन को अपने एक्जाम में देखा ही होगा अगर आप एक अटेम्ट कर चुके हैं दे चुके हैं यह फोस का हो चैने भी का हो तो पोटेवल डॉक्यमेंट फॉर्माट को बोलते हैं और अगर आपको वीडियो यह अच्छी लगत क्यों कोश्चिन क्योंकि अभी बताता हूं पहले तो आंसर देख लो रजयन गोगोई यह मैंने इस विए से पूछा क्योंकि रजसभा के लिए नामित किये गए नॉमिनेट किये राजसभा में प्रेसिडेंट कितने में बस नॉमिनेट करता है बताओ जरा वीडियो पॉस जज को अपॉइंट कि किसी चीफ जस्टिस को अपॉइंट किया गया हो राजसभा में तो यह इंपॉर्टेंट नॉमिनेट किया गया हो और क्योंकि अभी 47 चल रहे हैं जो करेंट है ना कौन है जस्टिस शरत अर्विंद बोबले वो 47 यह कुश्चिन आना ही है आना है इस पहले कुश्चन में यह लेगे हैं अमेरिका से ठीक है और अगला कुश्चन देखिए कि नौरा देही wildlife sanctuary किस राजजमय नौरा देही wildlife sanctuary is in which state answer is MPN Madhya Pradesh अब याद कैसे रख सकते हो अब नौरा देही किसकी तरह साउंड कर रहा है कोई एक लेकिन फिर exam time में नहीं आता है आखरी question देखते हैं जिसका अगला पार्ट शुरू करवाँगा तब दोगा और इसमें मुझे 850 लाइक्स मिल जाते हैं से ज्यादा तो उसका अगला पार्ट जल्दी आएगा वनवर्ट की सब्सक्राइब चालू कर दी गई उसका भी नेक्स पार्ट आपको जल्दी देखने का मिलेगा क्योंकि आपने जो लाइक्स का टार्गेट हमने 500 रखा था उससे अपने दुगना करके दिया हजार से भी तो मैं आपको गउनगराचलेट करना चाहता हूं क्योंकि आपने एक टार्गेट अचिव किया आपने जो चीज़ शुरू किया आपने उसको खतम किया है और मेरी डिक्शनरी में उसको बोलते हैं क्लोजर और जो लोग शुरू करते हैं किसी चीज़ को और फिनिश नहीं क